Everybody, welcome to my channel Tansuman Classes and I'm Suman ma'am. Welcome to all. So class 7 आज हम आपके Geography का बुक का चैप्टर नंबर एट जो कि नेचुरल वेजिटेशन और वाइल्ड लाइफ है उसके बारे में पढ़ने वाले हैं कि बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये कि हमारी जो नेचुरल वेजिटेशन है वो किस तरीके की है और साथ ही साथ जो वाइल्ड लाइफ है वो किस तरीके की इंडिया में पाई जाती है। तो नेचुरल वेजिटेशन जैसा कि नाम से पता चलता है कि नेचुरल नेचुरल यानी प्राकृतिक, है ना। अब प्राकृतिक वनस्पति यानी नेचुरल वेजिटेशन यानी वो वेजिटेशन जहाँ पे कि ह्यूमन का इंटरफेरेंस नहीं रहता, ठीक है। So we are discussing about the natural vegetation in this chapter and we divided into two parts. कैसे? एक तो वेजिटेशन में है और दूसरा वाइल्ड लाइफ में। तो जैसा कि हमने पार्ट फर्स्ट वीडियो में पढ़ा था कि जो नेचुरल वेजिटेशन है वो क्या करती है, इट्स ग्रो नेचुरली, ठीक है। तो आपको पता है, can you tell me what the meaning of natural vegetation? आप बता सकते हैं? यस, ऑफ कोर्स बता सकते हैं कि जिसमें कि बहुत सारे प्लांट्स हो, जो बहुत सारे प्लांट्स ट्रीज उगे हुए हो, जो नेचुरली ग्रो करे और वहाँ पे ह्यूमन इंटरवेंशन ना हो, that is called natural vegetation. Okay, अब प्लांट की बात करते हैं हम, तो प्लांट्स जो होते हैं ना वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और हमें इनको कंजर्व भी करके रखना चाहिए। वो किस तरीके से कर सकते हैं, कैन यू टेल मी किस तरीके से कर सकते हैं? यस, हम क्या कर सकते हैं, इनके लिए सेंचुरीज बना सकते हैं, नेशनल पार्क बना सकते हैं, है ना। तो फिर हम इनको कंजर्व करके रख सकते हैं। अब what are the factors affecting vegetation of the an area, यानी कोई भी एरिया के वेजिटेशन को अफेक्ट करने वाले बहुत सारे कारण होते हैं। फॉर एग्जांपल टेम्परेचर होता है, है ना, कि जैसा टेम्परेचर होगा वैसे वेजिटेशन पाई जाएगी, है ना। उसी तरीके से सॉइल, सॉइल जो होती है ना, it is also affecting factor. क्यों? क्योंकि जैसा सॉइल होगा, फर्टिलिटी ऑफ सॉइल होगा, वैसे ही वहाँ पे वेजिटेशन पाया जाएगा। स्लोप्स ऑफ लैंड है, ठीक है, और साथ ही साथ जो मॉइस्चर होता है वो बहुत बड़ा इफेक्ट करता है, ठीक है। तो इन सभी वजह की वजह से, इन सभी फैक्टर्स की वजह से वेजिटेशन क्या करती है, अफेक्ट होती है। And why we call that the factors are important for us, यानी फॉरेस्ट जो है, वाई वी कॉल कि forest are important for us, yes, क्यों बोलते हैं हम कि हमारे लिए फॉरेस्ट ज़रूरी है? Because they modified the local climate, they gave us medicine, timber, oxygen and modify local climate also and support many industries. That's why forests are important to us. ठीक है, अब फॉरेस्ट को हमने क्लासिफिकेशन कर दिया, ब्रॉडली क्लासिफिकेशन कर दिया हमने किसका? अगर हम बात करें कि हमने नेचुरल वेजिटेशन को तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, ठीक है। अब नेचुरल वेजिटेशन यानी जो कि नेचुरली उगती है, जिसमें कि ह्यूमन ह्यूमन मानव का कोई भी हस्तक्षेप नहीं रहता, इंटरवेंशन नहीं रहता, ठीक है। अब फॉरेस्ट की हम बात करते हैं तो फॉरेस्ट वो एरिया है जो कि जहाँ पे ट्रीज पास पास में उगे हुए हो, ठीक है। यानी forest are closed formation of trees growing together at a particular place, यानी वो जगह जहाँ पे बहुत सारे पेड़ पौधे हो, ठीक है। और the true forest is one of which is true grow close to one another, ठीक है। और फॉरेस्ट को हमने पार्ट फर्स्ट जैसा कि वीडियो में हमने पढ़ा था कि we divided into six parts, ठीक है। अब जब फॉरेस्ट को हमने पढ़ लिया तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ने वाले हैं ग्रासलैंड्स, यानी बड़े बड़े घास के मैदान। आपने कभी इमेजिन किए हैं और कभी देखे हैं घास के मैदान? अगर आपने नहीं देखे हैं तो आपको डेक्कन प्लेटू, जो कि इंडिया में दक्षिण का लावा पठार है, वहाँ पे आपको ज़रूर देखने के लिए मिलेंगे और कभी मौका मिले तो जाना भी चाहिए, ठीक है। अब हम ग्रासलैंड्स की बात करते हैं कि इंडिया में जो ग्रासलैंड्स हैं वो कैसे तरीके की पाई जाती हैं और वर्ल्ड वाइड अगर हम देखें तो वे डिवाइडेड इनटू टू टाइप्स, ठीक है। चलिए ठीक है, हम ग्रासलैंड्स को दो भागों में विभाजित कर देते हैं। So they are the classified into two types. वो कौन कौन सी हैं ग्रासलैंड्स? पहले तो हमें देखना होगा कि ग्रासलैंड्स होती क्या है। तो grasslands are, today's topic is grassland. तो before we read this grasslands topic, like and subscribe my channel and press the bell icon also. So let's start. The topic of the day is grasslands, and grasslands are mostly found in the region of low rainfall. Low rainfall का मतलब क्या हुआ? यानी जहाँ पे की बारिश बहुत ज़्यादा भी ना हो और बहुत कम भी ना हो, यानी ठीक ठाक बारिश है ना, मीडियम बारिश। As the amount of rainfall decreases, forest give place to grasslands. यानी हमने ये बात करी कि जहाँ पे की बारिश का थोड़ा सा कम होना शुरू हुआ और वहाँ पे क्या शुरू हो जाएंगे, वहाँ पे ग्रासलैंड्स शुरू हो जाएंगे। And grasslands are broadly defined two types, ठीक है। अब फर्स्ट कौन सी होगी? ट्रॉपिकल ग्रासलैंड, यानी हमने पार्ट फर्स्ट में हम पढ़ते हैं ट्रॉपिकल ग्रासलैंड और सेकंड में हम पढ़ेंगे temperate grasslands. So we divide into two types. अब हम ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स को पढ़ते हैं अगर, तो ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स को हिंदी में मैंने बोल दिया उष्णकटिबंधीय, ओके, ठीक है। अब ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स कहाँ मिलेंगी? It is also known as savanna, यानी हमने ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स को क्या नाम दे दिया? इनको सवाना के नाम से भी जाना जाता है।
और these are found in either either side of equatorial region in Africa, part of Brazilian plateau, Deccan plateau in India and known as a different parts of the world. यानी मैं बात करूं कि अफ्रीका में पाए जाते हैं ये, साथ ही साथ में इंडिया में पाई जाती हैं और ये कहाँ ब्राज़ील में पाई जाती है। तो इनका नाम क्या क्या है? इनका नाम अलग अलग जगह अलग अलग है। कैसे देखिए, अफ्रीका में पाई जाती है, ठीक है, कहाँ पे? इक्वेटोरियल रीजन में, ठीक है। और इक्वेटर क्या है? इक्वेटर यानी the equator divides the globe into two hemisphere, ठीक है, यानी इसने अर्थ को दो पार्ट्स में डिवाइड किया, वो इक्वेटर है। तो इक्वेटर के आसपास वाले एरिया में, यानी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और सदर्न हेमिस्फीयर के आसपास वाले एरिया में ये ग्रासलैंड्स उगती हैं। तो parts of Brazilian plateau, Deccan plateau of India and northern Australia में ये मुख्य रूप से पाई जाती है। और ग्रासलैंड्स यानी बड़े बड़े ग्रासेस के खेत, एक तरीके से बड़े बड़े लैंड्स जो कि चारों तरफ ग्रास से घिरी हुई है, ठीक है। अब हमने बोल दिया कि इनको देश में, हर देश में अलग अलग नाम से जाना जाता है। वो कैसे? पार्क लैंड कहाँ पे? अमेरिका में, लोनास वेनेजुएला में एंड कोलंबिया में, और कंपोज कहाँ पे? ब्राज़ील में, युगांडा में एंड अर्जेंटीना में इनको इस नाम से जाना जाता है। अगर मेडिटेरेनियन फॉरेस्ट की बात करें कि ये कहाँ पाए जाते हैं, यहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है और रेनफॉल रेंजेस कहाँ कितनी होती है, जहाँ पे कि रेनफॉल 20 टू 75 सेंटीमीटर पाई जाती है, वहाँ पे इस तरीके के घास के मैदान पाए जाते हैं, जहाँ पे कि ना तो ज़्यादा गर्मी है और ना ज़्यादा ठंड है। For a desert to dry to forest और दस the tall grasses, और इसी वजह से जहाँ पे ना ज़्यादा गर्मी ना ज़्यादा ठंड और ज़्यादा बारिश भी नहीं है, तो ये इस एरिए में ग्रास जो होती है ना बेटा, वो बहुत बड़ी बड़ी होती है, approx two metre to four metre लंबी, यानी हमारे मकान की हाइट से भी ऊंची। अब इतनी ऊंची अगर ग्रास को जिराफ नहीं खाएगा तो कौन खाएगा, है ना। तो यहाँ पे जिराफ बहुत ज़्यादा मिलते हैं। And most of the tropical grasslands are now used for grazing and farming. यानी ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स जो है ना, वो पशुओं को चराने के काम आती है या फिर खेती के काम आ रही है। और आज के समय में the grasslands have become a desert also because these grasslands are the home of the large variety of animals. यानी ग्रासलैंड्स में भाई एनिमल्स नहीं मिलेंगे तो क्या मिलेंगे, है ना। तो यहाँ पे एनिमल्स भी बहुत वैरायटी के पाए जाते हैं।
अब टेम्परेट ग्रासलैंड्स की बात करें तो भाई टेम्परेट ग्रासलैंड्स में अगर जानवर हैं तो बात करेंगे कौन से कौन से मिलते हैं, वो भी हम आपको बताएँगे। तो तो टेम्परेट ग्रासलैंड्स की अगर हम बात करें तो टेम्परेट ग्रासलैंड्स में टेम्परेचर जो है वो मिडिल लैटिट्यूड, आपने देखा टेम्परेट ग्रासलैंड्स यानी मिड लैटिट्यूड में पाए जाते हैं, यानी मध्य में, यानी 40 टू 55 लैटिट्यूड के बीच में ऐसे ग्रासलैंड्स पाए जाते हैं, इन बिटवीन, यानी these level are treeless plain. मैंने आपको बोला कि ट्रॉपिकल जो ग्रासलैंड्स है ना, यहाँ पे पेड़ कभी कभार मिल जाते हैं। लुक एट this, यहाँ पे है ना, यानी पेड़ पौधे मिल जाते हैं, लेकिन जो टेम्परेट ग्रासलैंड्स हैं वहाँ पे आपको पेड़ नहीं मिलेंगे। So the grasslands are the different names, और यहाँ पे ग्रासलैंड्स हैं इनको अलग-अलग नामों से जाना जाता है, जैसा कि पहले वाले में भी हमने करा था। तो भाई कौन-कौन से ऐसे नाम हैं? For example steppes in Europe, prairie in North America, pampas in South America, veld in South Africa and downs in Australia. यानी कुछ तो इसमें फंडा है, यानी कुछ तो ऐसा है कि आपको ये एग्जाम में पूछा जा सकता है कि name the different types of grasslands found in temperate grasslands. आपको इन सब के नाम याद करने पड़ेंगे। या फिर there will be one more question, आपको एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वेल्ड कहाँ पाई जाती है, पेम्पास कहाँ पाया जाता है, डाउन्स कहाँ पाया जाता है, तो नेम ऑफ द कंट्री। और ऐसा भी हो सकता है कि ऑस्ट्रेलिया में पाई जाने वाले ग्रासलैंड्स कौन सी हैं, तो you must write down down, ठीक है। सो द रेनफॉल की अगर बात करें तो rainfall in this area temperate grasslands are found not sufficient for the growth of trees, यानी यहाँ पे बारिश का झोला है, बारिश यानी कि थोड़ी सी कम होती है, not sufficient for the growth of trees, that's why यहाँ पे ट्रीज नहीं होते हैं। यहाँ पे क्या होते हैं, यहाँ पे शॉर्ट ग्रासेस होती हैं और चारों तरफ आपको घास के मैदान ही दिखेंगे। और it is suitable for the cattle and sheep rearing, यानी जानवरों को चराने के लिए, जानवरों को रखने के लिए बहुत ही सुटेबल प्लेस होता है। And these areas are intensive farming and the cultivation of the wheat and corn, यानी आज के समय में यहाँ पे क्या उगाया जा सकता है, यहाँ पे वीट और कॉर्न को भी उगाना संभव हो पाया है, कल्टीवेशन होता है, ठीक है। ये तो हो गई हमारी ग्रासलैंड्स। अब हम बात करते हैं स्क्रब्स की। भाई स्क्रब्स क्या चीज़ है? स्क्रब्स वो है जो बुशी प्लांट्स हैं, जो बहुत छोटे होते हैं, जो, जो कि बहुत ही एक्सट्रीम हॉट और कोल्ड एरियाज में उग जाते हैं। ओके, गॉट इट। यानी स्क्रब्स की अगर बात करें तो scrubs are short and bushy plants which grow, which grow कहाँ पे? एक्सट्रीम हॉट और कोल्ड एरियाज, यानी कि अच्छा, आपको पता है हम we have a two types of desert in India. हमारे पास में दो तरीके के डेजर्ट हैं। अब मैम हमने तो एक ही तरीके के डेजर्ट सुना है। अरे क्यों नहीं, हमारे पास गर्म डेजर्ट है तो हमारे पास ठंडा डेजर्ट भी है। यानी हमारे पास में हॉट डेजर्ट की बात करें ना तो कौन सा डेजर्ट आएगा? Thar desert, western part of India, जिसे कि थार मरुस्थल बोलते हैं, ठीक है, इंडियन डेजर्ट के नाम से भी जाना जाता है। लेकिन अगर हम बात करते हैं अगर कोल्ड डेजर्ट की, तो कोल्ड डेजर्ट हमारे पास लेह लद्दाख में आ जाएगा, ठीक है, जहाँ पे कि चारों तरफ बर्फ बिछी हुई है, ठीक है, हमें समझ में आ गया भाई। अब क्या है, जो डेजर्ट वेजिटेशन है वो किस तरीके की है, किसकी बात कर रहे हैं हम? हम बात कर रहे हैं हॉट डेजर्ट की। और हॉट डेजर्ट है तो वो कहाँ पे पाया जाएगा? ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन के बीच में ये पाया जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे ट्रॉपिकल जो डेजर्ट होता है ना, वहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई होता है और बारिश, बारिश तो बहुत कम होती है, तभी तो, तभी तो यहाँ पे बुशेस उगती हैं। और यहाँ पे इन बुशेस की वजह से ही, कटीली इन झाड़ियों की वजह से ही क्या पाया जाता है, यहाँ पे पाए जाते हैं ऐसे जानवर और ऐसे प्लांट्स जिनको कि पानी की कम ज़रूरत होती है। तो नेम the animal, यानी कौन सा एनिमल हो सकता है वो? Yes, true, camel. Camel is just sheep of the desert. और स्क्रब्स की बात करें तो बहुत सारे अलग-अलग पैचेस में पाए जाते हैं ये, ठीक है, टुकड़ों टुकड़ों में पाई जाती हैं जनजा जो वनस्पति होती है। और बात करें अगर प्लांट्स की तो इनके बहुत सारे थ्रॉन्स होते हैं, इनके स्टिक्स बड़ी, अ, जो थिक होती है, लॉन्ग रूट होती है, रूट बहुत लॉन्ग होती है टू सर्च इन वाटर, पानी की खोज में इनकी जड़ें बहुत गहराई तक चली जाती हैं। और वैक्स कोटेड लीव्स होती हैं ताकि पानी जो वैक्स जो लीफ में है वो क्या हो, वो एवैपोरेट ना हो, स्पंजी होती हैं, कंटीली होती हैं। And the main plants are date palm and cactus and thorny bushes. और अगर हम बात करें कैक्टस जो है ना, बहुत बड़ी मात्रा में यहाँ पे पाया जाता है, और जो पाम ट्री है वो भी यहाँ पे मेन प्लांट्स में शामिल है। अब टुंड्रा वेजिटेशन की बात करें तो टुंड्रा वेजिटेशन कहाँ मिलेगा? जहाँ पे कि पोल एरियाज है, और पोल एरियाज नॉर्थ पोल और साउथ पोल जैसे कि माना जाता है। तो north pole, Eurasia, North America में टुंड्रा वेजिटेशन पाई जाती है।
तो जहाँ पे कि सनलाइट बहुत कम होती है और ट्रीलेस पे यहाँ पे जगह होती है, हार्श क्लाइमेट होता है, साथ ही साथ विंटर्स बहुत ज़्यादा होने की वजह से और समर सीज़न बहुत शॉर्ट होने की वजह से यहाँ पे क्या पाई जाती है, यहाँ पे काई, आपने देखा बारिश के मौसम में पानी पे फ्लोट करती है, ग्रीन ग्रीन हमारी छत पर भी जमा हो जाती है, that is called the काई, मूज, है ना। So the reason of the fairly dry and it's called cold polar desert के नाम से भी जानते हैं। And very few plants grown here, बहुत ही कम पेड़ पौधे यहाँ पे उग पाते हैं। जैसा कि आपको शॉर्टली अगर मैं बताऊँ तो आप देखना, <coughs> सॉरी, लेक्स है, स्ट्रीम्स हैं, इनमें आपको ये ग्रीन कलर का फ्लोट करता हुआ ज़रूर दिखेगा, कभी अगर आपने ध्यान दिया हो तो। और मेन अगर वेजिटेशन की बात करें तो टुंड्रा रीजन में मूज है, लीचेस है, ग्रास है, है ना, स्क्रब्स, ड्रॉप क्रिप्स है, ये यहाँ पे प-, बड़ी संख्या में पाई जाती हैं। और साथ ही साथ में जो गर्मियाँ थोड़ी बहुत, जो मैंने बताया आपको कि समर सीज़न भी बहुत छोटा होता है यहाँ पे, तो इस समय में यहाँ पे क्या होते हैं, थोड़े से फ्लावरी प्लांट भी दिखने को मिल जाते हैं। अब हम बात करें वाइल्ड लाइफ की, वाइल्ड लाइफ का नाम सुनते ही ना बच्चों की नज़र में एक आ जाता है लायन, टाइगर, एनाकोंडा, स्नेक, है ना, तो इनको हमने नाम दे दिया फियोना, ठीक है। अब वाइल्ड लाइफ जो है जिसमें कि हमने एनिमल्स को शामिल कर लिया, ठीक है, तो ये कहाँ रहते हैं, ये प्लांट्स, ये जो प्लांट्स खाते हैं, फ्लैश भी खाते हैं और साथ ही साथ लैंड और वाटर पे भी रहते हैं ये, ठीक है। तो distribution of plant and animal are determined by the climate, yes true. यानी जो जानवरों का जो, अ, डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो क्लाइमेट पे डिपेंड करता है। अब कैमल तो जाके नहीं रहेगा ना ठंडे एरिए में, लेकिन हाँ जो डेजर्ट एरिया वाला कैमल है वो जाके ठंड में नहीं रह पाएगा, ठीक है। ठीक उसी तरीके से पोलर बेयर डेजर्ट में नहीं रह पाएगा। तो जो डिटरमाइन करता है क्लाइमेट को, यानी एनिमल्स कैसे वहाँ पे पाए जाएँगे। तो वाइल्ड लाइफ की अगर हम बात करें तो वाइल्ड लाइफ जो relation between the vegetation and wildlife बहुत क्लोज होता है। कैसे होता है? Nature of plants in area determine a large extent of animals in that area, यानी वहाँ के नेचर कैसा है ये डिपेंड करेगा कि वहाँ पे वाइल्ड लाइफ कैसी मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें कि बहुत फॉरेस्टेड एरिया होता है तो वहाँ पे नेचुरल हैबिटेट नॉर्मली हमें मिल जाएगी, हर तरीके के जानवर हमें देखने के लिए मिल जाएँगे। और फॉरेस्ट एरिया की बात करें तो बेटा फॉरेस्ट एरिया क्या होता है, वो नेचुरल होम, नेचर वाला होम होता है, यानी Home of wild animals. और वहाँ से हमें क्या मिल जाएगा, किसको, जो जंगली जानवर हैं, जो कि वाइल्ड लाइफ है, वहाँ पे उनको फूड इजीली मिलता है, वाटर इजीली मिलता है, shelter for living and hibernation. Hibernation से यहाँ पे लॉन्ग स्लीप से मतलब है, यानी ठंड में जो बहुत सारे ऐसे जानवर होते हैं जो कि हाइबरनेशन में चले जाते हैं, लंबी नींद में चले जाते हैं, ठीक है, जैसे कि रैट है, बेयर है, ठीक है, टर्टल है। So place of the breeding, उनके बच्चों के लिए वहाँ पे जगह है, क्यों, it is safe for them. और यहाँ पे उनके यंग वंस पलते और बड़े होते हैं और नॉर्मली वहाँ पे मूवमेंट होता है, उनकी ग्रोथ होती है। इसलिए कहा जाता है कि वाइल्ड लाइफ को बचा के रखिए, और वाइल्ड लाइफ को बचा के रखना है तो हमें वेजिटेशन को भी बचा के रखना है, हमें फॉरेस्ट एरिया को भी बचा के रखना है। So the within the habitat, all plants and animals are independent and each other as well as soon on the physical environment. The animal adjusts the environment in respect the physically built, color, food habits, etc. आपको पता है animals of the tropical region किस तरीके के पाए जाएंगे? अगर हम ट्रॉपिकल रीजन की बात करें ना तो ये बहुत फॉरेस्टेड एरिया होता है, ठीक है। और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हमें वो सारी कंडीशंस मिलेंगी जहाँ पे कि बड़े बड़े पेड़ हैं। Most of them lives on trees, they are monkeys, apes, sloths, bats, flying squirrel. क्यों? क्योंकि यहाँ पे उनके लिए जो फॉरेस्ट है वो बहुत सेफ है। अब बात करते हैं टर्टल की। टर्टल है, स्नेक है, एलिगेटर है, क्रोकोडाइल है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे नदियाँ हैं, स्वाम्प एरिया में ये इजीली रह पाते हैं। और हिप्पोपोटामस जो कि अफ्रीका में पाया जाता है वो भी ट्रॉपिकल रीजन का एक खास जानवर है। और एनाकोंडा वर्ल्ड का लार्जेस्ट स्नेक, संभल के रहना थोड़ा सा, क्योंकि एनाकोंडा का नाम सुनते ही तो एकदम डर सा लगने लग जाता है। क्यों? क्योंकि ये बहुत खतरनाक जानवर है, ठीक है, बहुत लंबा चौड़ा स्नेक है और साथ ही साथ में डरावना भी है। तो it is also found in the tropical evergreen forest. क्यों? क्योंकि यहाँ पे बहुत घने जंगल हैं। लायन, टाइगर, राइनो, लेपर्ड भी इसी मानसून फॉरेस्ट एरिया में रहते हैं। अब ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट को हम मानसून फॉरेस्ट के नाम से भी जानते हैं, तो यहाँ पे आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब एनिमल्स जो टेम्परेट रीजन में रहते हैं उनकी अगर हम बात करें तो टेम्परेट फॉरेस्ट में क्या होता है, ऑलमोस्ट सिमिलर होता है, लेकिन यहाँ पे थोड़ी सी जातियाँ जो स्पाइसेस जो, जो कि प्रजातियाँ होती हैं ना वो थोड़ी सी कम पाई जाती हैं, मोस्टली अफेक्टेड होती हैं सीजनल चेंज, चेंजेस की वजह से, है ना। इसलिए यहाँ पे फॉक्स, डियर, वुल्फ्स, है ना, ये ज़्यादा पाए जाते हैं। और अगर हम बात करें वाइल्ड लाइफ की तो Mediterranean region, there is a little wild life in the Mediterranean region, यानी यहाँ पे थोड़ा सा as compare to tropical evergreen forest से वाइल्ड लाइफ थोड़ी सी कम पाई जाती है। एनिमल्स एंड ग्रासलैंड्स की बात करें तो ग्रासलैंड्स में ऑब्वियसली ग्रास खाने वाले जानवर ही हमें ज़्यादा मिलेंगे, तो देखते हैं वो कौन-कौन से हैं। तो they are the main species in the tropical grasslands are zebra, giraffe, deer, elephant, leopard and hyena, panther, साथ साथ बफेलोज एंड राइनोज मिलते हैं। और यहाँ पे ऑब्वियसली हमें हर्बीवोरस और कॉर्निवोरस दोनों ही देखने के लिए मिल जाते हैं, क्योंकि भाई हर्बीवोरस को खाने वाला भी तो कॉर्निवोरस चाहिए। और टेम्परेट ग्रासलैंड्स जो होते हैं उसमें एंटीलोप्स हैं, वाइल्ड एसेस हैं, वुल्फ्स हैं, वाइल्ड डॉग, रैबिट, ये सभी तरीके के जानवर हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएँगे। अगर हम बात करें कि डेजर्ट एरिया में कैसे जानवर मिलेंगे, ऑब्वियसली डेजर्ट एरिया में हमें कैमल तो ज़रूर मिलेगा, क्योंकि उसके लिए सरवाइव करना थोड़ा आसान हो जाता है, ठीक है। तो जो कैमल है वो यहाँ पे बहुत इजीली सरवाइव कर जाता है। क्यों? क्योंकि the animal like to move in a cool hot night and some of them lives burrow to escape the heat. यानी जिन जो एनिमल है ना वो क्या करते हैं, वो, अ, नीचे खड्डा खोद के रहने लग जाते हैं, छोटे छोटे, ठीक है। और साथ में जो कैमल है वो सरवाइव कर सकता है इजीली हॉट और ड्राई क्लाइमेट में। हम बात करें कि सैंड पे इजीली मूव कर पाता है कैमल, और उसकी बॉडी का जो अडेप्टेशन होता है ना वो इजीली डेजर्ट एरिया में अडेप्ट कर लेता है, ठीक है। अब फॉक्स हैं, हाइनाज हैं, जैकल्स हैं, वाइल्ड एसेस हैं, बहुत बड़ी मात्रा में यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। लेकिन अगर हम बात करें कि हमने डेजर्ट एरिया में इन सब की बात करी है, तो कोल्ड रीजन में कौन से जानवर मिलते हैं भाई? कोल्ड रीजन में वो वाले मिलेंगे जो कोल्ड एरियाज में रह सकते हैं easily, and they have the thick skin, यानी उनकी जो खाल होती है ना वो थोड़ी सी मोटी होनी चाहिए, उसमें चर्बी, क्यों? क्योंकि उसको ठंड से बचा के रखती है, वो एक्सट्रीम कोल्ड से बचा के रखती है। रेनेडियर है, मस्क ऑस्क है, पोलर बेयर है, वोल्फ है, सील है, वॉर्लुअर्स है, ये सभी उनको हमें कहाँ देखने के लिए मिल जाएंगे? कोल्ड रीजन में देखने के लिए मिल जाएंगे। And during the winter season यहाँ पे क्या होगा? Migrate to warm areas in search of food. Yes, Siberian crane सुना है आपने? नाम सुना होगा ज़रूर, ऐसा हो ही नहीं सकता कि इंडिया में क्या करते हैं ये माइग्रेट होके आते हैं साइबेरिया से, पता है, और इतना दूर का डिस्टेंस कवर करते हैं। क्यों? क्योंकि इनको वार्म एरिया चाहिए जो कि इंडिया में इनके लिए अच्छे से मिल जाता है, ठीक है। और फिर ये लाखों मील चल के वापस वहाँ पे चले जाते हैं। तो वाइल्ड एनिमल्स और हर साल ये आते हैं, ठीक है। तो wild animals are being hunted for the pleasure और प्रॉफिट। आपको पता है वाइल्ड एनिमल्स को हम हमारे प्रॉफिट के लिए और इनको ख़त्म करते जा रहे हैं। क्यों करते जा रहे हैं? Because elephant का जो हम किल करते हैं ना, उसके जो आइवरी होता है, उसके जो दांत होता है, उससे बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती है। ब्लैक मार्केट में इसको बेचा जाता है, टाइगर की स्किन को स्मगलिंग करा जाता है, कुछ बर्ड्स के मीट के लिए, फैदर्स के लिए उन्हें मारा जा रहा है। तो वाइल्ड लाइफ क्या हो रही है हमारी, इनसे अफेक्टेड हो रही है। किन से? हमारी ह्यूमन एक्टिविटीज़ से। डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, यानी जंगलों की कटाई हो रही है, और इन सब की वजह से क्या हो रहा है, माइनिंग हो रही है, फार्मिंग हो रहा है, डिफॉरेस्टेशन हो रहा है। इन सब की वजह से वाइल्ड लाइफ खतरे में आ गया है, क्योंकि हमने इनके जंगलों को छीन लिया इनसे और हमने इसको एग्रीकल्चर और वहाँ पे हमने इंडस्ट्रीज स्टैब्लिश कर दी है। So due to this a large number of animals and birds have become extinct, यानी होमलेस हो गए हैं वो। तो in recent years some people have become aware to need to preserve wildlife, और इन कुछ सालों में कुछ लोग अवेयर हुए हैं, वो कोशिश कर रहे हैं, गवर्नमेंट को जागरूक कर रही है लोगों को कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज बनाई जा रही है, नेशनल पार्क बनाए जा रहे हैं, ताकि ताकि we preserve our wildlife. So thanks for watching this video and like and subscribe my channel. Thank you.